वो कहते हैं ना लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। कुछ इसी तरह की लहरों का डट कर सामना किया है विशाल कोटियन ने अपनी जिन्दगी में। तब ही तो आज इतना बड़ा मुकाम हासिल कर वो बन चुके हैं लाखो करोडों दिलों की जान। तो चलिए बिना किसी देरी आज हमारी इस खास रिपोर्ट में बताते हैं आपको कहानी विशाल कोटियन की। विशाल कोटियन का जनम 13 फेबरुरी 1985 को मुंबई महाराश्र में हुआ था। अपने शुरुवाती दिनों में विशाल ने आर्थिक तंगी से परिशान होकर अपनी पढ़ाई की फीज भरने के लिए सलमान खान की फिल्मों के टिकेट भी ब्लाक में बेचे हैं। उन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई फातिमा हाई स्कूल मुंबई से की और डॉन बॉसको कॉलेज से अपनी पढ़ाई पूरी की। विशाल ने मुंबई के नरसी मुंजी कॉलेज ओफ कॉमर्स से पोस्ट ग्रेजुएट की डिगरी हासिल की। विशाल ने अपनी पारिवारिक हालातों से समझोता करते हुए बहुत ही कम उम्र में टीवी सीरियलों में काम करना शुरू कर दिया था। उस समय उनकी उम्र मात्र 14 साल थी। उन्हें लगबग 20 साल से ज्यादा का समय हो चुका है इस इंटिटेन्मेंट इंडस्ट्री में। 17 साल की उम्र में विशाल अपने कॉलेज में एथिलिट थे। इसलिए उनकी बोड़ी अच्छी थी। विशाल उस दोरान अपना फोटो शूट कराना चाहते थे लेकिन विशाल को नहीं पता था कि फोटोग्राफी का खर्चा कितना आएगा। उनके दोस्तों ने एक बार ग्लाड रैक्स के लिए उनकी तस्वीरे भीजी और उन्होंने वही से प्रसिद्धी हासिल करना शुरू कर दिया। विशाल कोटियन ने 1998 में टीवी शो दिल विल प्यार व्यार से शुरुवात की थी। इसके बाद उन्होंने फैमिली नंबर वन शु कोई है दिल है फिर भी हिंदुस्तानी ऐसा देश है मेरा। सी आईडी और प्यार में ट्विस्स समेत कई टीवी शोज किये। विशाल कोटियन ने 2008 में मिथुन चक्रवर्ती के साथ भी काम किया। साल 2014 से 2020 तक उन्होंने हर मुश्किल का हल अकबर बिरबल, विगन हरता गनेश, अकबर का बल बिरबल जैसे कॉमेडी एवधार्मिक शो किये। साल 2014 में उन्होंने महाभारत नाम के टीवी सीरियल में हनुमान की भूमिका भी निभाई थी। विशाल ने बॉलिवुड में भी अपने पैर जमाए हैं। विशाल की लव लाइफ की बात करें तो उनके इंस्ट्रग्राम प्रोफाइल के मताबिक पाइल विच शेटी के साथ वो रिलेशन्शिप में है। उन्होंने इस बात की घोशना भी की है कि उन्हें उनके साथ सगाई करने के लिए कोई मिल गया है। और वो इस साल के अंता को से शादी करेंगे। हाला कि तब उन्होंने अपनी होने वाली पत्नी के बारे में कुछ नहीं बताय था। विल आपको हमारी ये खास रिपोर्ट कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताए। And also do like, follow and subscribe to TeleMasala on Facebook, Instagram and YouTube.